दोस्तों, आज के वीडियो में हम बालों की एक ऐसी बीमारी के बारे में जानेंगे जो बड़ी रेयर है, लेकिन बड़ी परेशान करने वाली है। इस बीमारी का नाम है Trichotillomania, यानी हेयर पुल डिसऑर्डर। दोस्तों, इस बीमारी के अंदर व्यक्ति अपने ही सिर के बालों को निकालना शुरू कर देता है और उसे इस बात का पता भी नहीं लगता। सिर के अलावा वो दाढ़ी मूछों के, eyebrows के, eyelashes के बाल भी निकाल सकता है और कभी-कभी मनुष्य हाथों के, पाँवों के, इंग्वाइनल रीजन के, अंडर आर्म्स तक के भी बाल निकाल सकता है। ये अमूमन पुरुषों और महिलाओं में एक जैसा देखने में मिलता है। ये चाइल्डहुड और एडोलसेंस में होने वाली बीमारी है, लेकिन कई बार ये अडल्टहुड में भी चलती है। दोस्तों, इस बीमारी के कारणों के बारे में ज़्यादा पता नहीं है कि ये होती क्यों है, लेकिन जेनेटिक्स इसका एक बड़ा आधार हो सकती है। यदि माता-पिता में ये बीमारी है तो बच्चों में आने के चांस होते हैं, और यदि बच्चों में है तो ये माता-पिता को भी हो सकती है, यानी फर्स्ट डिग्री रिलेशन के अंदर ये बीमारी अमूमन पाई जाती है। अमेरिकन जर्नल ऑफ साइकेट्री के अनुसार 0.5 से 2% लोगों में ये बीमारी रिपोर्ट हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर लोग अपनी इस बीमारी के बारे में बताते नहीं हैं, इसलिए इस बीमारी का पता नहीं लग पाता। ये बीमारी मनोरोग की श्रेणी में आती है, यानी ये एक साइकेट्रिक डिसऑर्डर है जिसे इम्पल्स कंट्रोल डिसऑर्डर भी कहा जाता है। दोस्तों, इस बीमारी को डर्मेटोलॉजिस्ट, ट्राइकोलॉजिस्ट और साइकेट्रिस्ट ये तीनों ही देख सकते हैं, इसके बारे में जान सकते हैं और पेशेंट का इलाज कर सकते हैं। इस बीमारी में सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि पेशेंट को पता नहीं लगता कि ये बीमारी क्या है, उसे अपनी बीमारी के बारे में कोई जानकारी नहीं होती, उसे ये पता नहीं होता कि वो खुद बाल निकाल रहा होता है। जब उसके बालों का हेयर लॉस का एरिया बढ़ जाता है, scalp खाली नजर आनी शुरू होती है, तब घर वालों को चिंता होती है कि ये क्या हो रहा है, और उन्हें ऐसा लगता है कि शायद पेशेंट को हेयर लॉस नहीं है, ये कुछ और बीमारी है। तब वो किसी डॉक्टर को दिखाते हैं और इस बीमारी का सही रूप सामने आता है। डॉक्टर जब बताता है कि ये एक ऐसी बीमारी है जिसे Trichotillomania कहते हैं, हेयर पुल डिसऑर्डर कहते हैं, पेशेंट अपने आप ही बिना जानकारी के अपने बाल खींचने शुरू कर देता है, तब घर वाले चिंतित हो जाते हैं और पेशेंट का इलाज करवाते हैं। दोस्तों, इस बीमारी के रीज़न पता नहीं है, इस बीमारी की इटियोलॉजी क्लियर नहीं है, हम ये नहीं जानते कि क्यों होती है। इसके कारणों में या तो चाइल्डहुड ट्रॉमा हो सकता है, यानी बचपन के अंदर आपको सिर पे कोई चोट लगी हो, उसके परिणाम स्वरूप ये हो सकता है। अब इसके सिम्टम की बात करते हैं। इस बीमारी के अंदर पेशेंट को ऐसा लगता है कि यदि मैं बाल को पुल कर लूँगा तो मुझे एंजाइटी से राहत मिल जाएगी, मेरी चिंता कम हो जाएगी, मेरा स्ट्रेस कम हो जाएगा। उसे ये लगता है कि जैसे scalp के अंदर कुछ चीज़ रगड़ रही है या मुझे कुछ एलर्जी हो रही है। वो बालों को पुल करता है और उसे उस एलर्जी में आराम मिलता है, तो वो इसे बार बार करता है। उसके बिहेवियर में ये चीज़ रिपीटेडली आती है, बार बार करने की वजह से उसका scalp खाली होने लगता है। लेकिन अन्य प्रकार के हेयर लॉस जैसे पैटर्न हेयर लॉस या डिफ्यूज हेयर लॉस में जब इसके साथ डिफरेंशियल डायग्नोसिस करते हैं तो Trichotillomania में यानी हेयर पुल डिसऑर्डर के अंदर बाल छोटे छोटे अपनी जगह पर होते हैं और बाकी बाल टूटा हुआ मिलता है। इसके अंदर scalp खाली नहीं होता, scalp के अंदर स्कारिंग नहीं होती, scalp चिकना नहीं होता। एलोपेशिया अरियाटा के अंदर भी लोकलाइज्ड हेयर लॉस होता है और Trichotillomania में भी लोकलाइज्ड हेयर लॉस होता है। फ़र्क ये होता है कि एलोपेशिया अरियाटा में scalp बिल्कुल चिकनी होती है और Trichotillomania के अंदर छोटे छोटे बाल नजर आते हैं। दोस्तों, इस बीमारी के एक लक्षण में पेशेंट जो बाल तोड़ता है उसे खा भी जाता है, जिसे ट्राइकोफैगी कहा जाता है। ये बड़ा ही खतरनाक हो सकता है। पेशेंट के पेट में, पेशेंट के आंतों में ये बाल इकट्ठे हो सकते हैं, जिससे उसकी आंतें ब्लॉक हो सकती हैं, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन उसे हो सकती है, जो जानलेवा भी हो सकती है। इसलिए ऐसे पेशेंट का बड़ा ही ध्यान देना आवश्यक होता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे Trichotillomania के इलाज की। इलाज के अंदर दो चीज़ें होती हैं, H R T. H R T का अर्थ होता है हैबिट रिवर्सल ट्रेनिंग और दूसरा एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन्स। दोस्तों, एच आर टी में पांच चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। नंबर एक, अवेयरनेस। पेशेंट को पता ही नहीं होता कि मुझे इस तरह की कोई बीमारी है, मैं अपने बाल खुद ही खींचता हूँ। उसको ये अवेयर कराना पड़ता है, उसे ये बताना पड़ता है कि तुम्हें ये समस्या है। इसे अवेयरनेस ट्रेनिंग कहा जाता है। दोस्तों, दूसरी बात है कंपीटिंग रिस्पॉन्स ट्रेनिंग। इसमें पेशेंट को समझाया जाता है कि जब उसको बाल निकालने की अर्ज हो तो उसे कैसे रिस्पॉन्स करना है, उसका बिहेवियर कैसा होना चाहिए। तीसरी बात, मोटिवेशन एंड कंप्लायंस। दोस्तों, पेशेंट को बार बार मोटिवेट किया जाता है कि वो अपनी इस आदत को छोड़े और जब वो इसमें सक्सेस होता है तो उसे अप्रिशिएशन दी जाती है, जिससे उसे मोटिवेशन मिलती है और वो दोबारा ना करने के लिए प्रेरित होता है। चौथी बात, रिलैक्सेशन टेक्निक। दोस्तों, इसके अंदर मेडिटेशन और अन्य ब्रीदिंग एक्सरसाइज कराई जाती हैं, जिससे पेशेंट का कंट्रोल बढ़ जाता है और वो इस हैबिट से बचना शुरू कर देता है या फिर वो बालों को नहीं निकालता। और दोस्तों, पांचवी सबसे अंतिम, न्यू स्किल डेवलपमेंट। पेशेंट को किसी अन्य स्किल पे लगाया जाता है। जब वो बाल निकालने के लिए अर्ज होता है, उसके मन में बाल निकालने की इच्छा होती है, तो उसे ध्यान शिफ्ट करना सिखाया जाता है, उसे किसी नई स्किल की तरफ मोड़ा जाता है ताकि वो बाल निकालने की आदत से बच सके। इस तरह से इन पांच बातों को ध्यान में रखकर हैबिट रिवर्सल ट्रेनिंग की जाती है और पेशेंट को इससे मुक्ति दिलाई जाती है। दोस्तों, इसके साथ साथ कुछ मेडिसिनल ट्रीटमेंट भी दिया जाता है, जिसे एंटी डिप्रेसेंट ट्रीटमेंट कहते हैं। दोस्तों, ये ट्रीटमेंट एंजाइटी, स्ट्रेस और डिप्रेशन को दूर करने के लिए होता है या अन्य कुछ साइकेट्रिक या साइकोलॉजिकल सिम्टम होते हैं, उसे भी दूर करने का यत्न किया जाता है। इसके अंदर हर्बल मेडिसिन्स, आयुर्वेदिक मेडिसिन्स जो मनोरोग में काम करती हैं, बहुत अच्छा लाभ देती हैं। पेशेंट की काउंसलिंग हो, एचआरटी हो, मेडिटेशन हो और पेशेंट को कुछ दवाइयाँ साथ में चलें तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं और काफ़ी सारे पेशेंट्स को इस बीमारी से बाहर निकालने में मदद मिलती है। दोस्तों, आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप इसे शेयर करिए, क्योंकि दुनिया के अंदर बहुत से ऐसे मरीज हैं जो इस बीमारी से पीड़ित हैं। इसका इलाज उन्हें प्रॉपर मिल जाए, प्रॉपर उनके अंदर अवेयरनेस क्रिएट हो, इस बीमारी को वो समझ पाएँ और अपना इलाज करा पाएँ, ऐसी हमारी इच्छा है। आप इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।